श्रीकाल जी सारे नो तो ड़त स्वाकते मेरे चैनल ते पे आज में बना रहे हैं कि पनीग दी बहुत की टेस्टी ते लाजवाब रेसिपी आज में बिलकुल ही टाप देते रेस्टोर और इंट वरिगा शाही पनीग का दे विच बनाते क्यार करांगे ते बहुत ही असांत अधर नो चलो जी शाही पनीग दी टेस्टी रेस्पी वधिया लगी तपिली जिरूर लाइक शेर करें चैनल पहली बरियांते आली तक चैनल नहीं सिस्क्राइब निंगे चलो जी शाहितनीग में बनाउंदी रेस्पी शुरू कर दिया इतने सब्तों पहला में तेन प्या या ते चार तो पाँज बडाम लेगा ते काजू दे बडाम दे विच आपा पादे ना जी गरम पानी ते दस मिनट लेगा नूगरम पादे प्योंके रख देनाए एदे नल की जड़ों दी पेस्ट बना वागे ते असानी दी नल डी पेस्ट मानके आपनी त्यार हो अपना तेल गरम हो गया जी फिर एदे विच पामांगी थोड़ा जाज जेला दो तेज पते एक खड़ी मसाले आपा जरूर लेने है जी खड़ी मसाले आदे बिना जेड़ा शाही पनीर अदूगाई बहुती तेस्टी पानी के त्यार होंदा नाली दाल ची नी एक एंच ते एक वड़ी एलाइची दो शोटे एलाइची एंदो लॉंक छेतो साथ काली मिर्चां से नाल ले याजी कश्मीरी लाल मिर्च जरूर लेने है साबोत लाल मिर्च भी ले सकते देना बहुती वड़ीया टेस्ट होंदा है ते जा मज़ता चौथा ही साले आजी साबोत तन या इसारी मसालिया नू आप थोड़ा जा पका लेना इना दा गच्छा पन खतम कर लेना है ते फिर आपा पौने आजी प्याज प्याज पाके प्याजानों मिक्स कर दे होई आपा हलका जा फ्राइचा जादानी आए हलका जा सोटे करत दो भाजी जी मैं यह न दा प्याजा छान्दा थोड़ा जा अपना कलर चेंज होगहा न पिर ये विचे अध्रक लशन ते हरीमेच पा देनिया अध्रक लशन हरीमेच उसन बनार या पकाॉद नसे इंतों किन काहिए पारति सम्हेदा है इक पउस्याव मिक्स तम यह recognizes क causing the आसे vale घुट करों जी में हलका जा पाएनों मिक्स कार लिया जी ते फ्राइग कार लिया फिर आपए देश पादेने हैं टमाटर टमाटर पाके आपा चंगी तरह तड़के दिन आली मिक्स कार लेने हैं सारीया चीजानों चंगी तरह मिक्स कार लिया फिर पामागे जी स्वाद और नसार नमक जिना नमक का अपनूं सब्जी दिलाई चाहिए ते नाली पादामागे बदाम ते काजू 10 मिनट अप्टे उन्तो बाद फिर मेन दा पानी काड़ पिकता सीगा यह पाके चंगी तरह आपा सारीया चीजानों मिक्स कार दे रहाएंजी टे नमक दिनालना जीड़ा तड़का है अपना जल्दी बनके त्यार होझदा यह उसलिए नमक में पहला ही पाद दिता है ते आपने टमाटर भी जल्दी सॉफ्ट हो जानेगे ते सारियां चीज़ानों मिक्स कारना है जी मिक्स कारके फिर कवर कारके आपा थड़की नू पकॉन आए थड़के नू आपा साथ तो आठ मिनट चंगी तरह पोज जानता का पाए नू पंदनाए जाने की पकॉन आए च सर्दी देविच तुसी शाहित नीर बिना रही होता ते फिर आप एदी पेस्ट बनाके राख लेने आजी मिक्सी देवेच के दूशी साइडर साथ तो आठ मिनट हो गया ते आपना तड़का आपा चेक कार लेने आजी मेरा तड़के एथे बिलकुल ही बदिया पोज के त ले आए जी वेच़ी में एक वारी चेक भी कार ले आजी तुसी तो नू लागते थोड़ा शाया था तुसी एनू चंगी तरा पुंद लेना एक तड़का पुंद नंते गया सापा बांद कार देना एक तड़के नू बिलकुल ठंड़का लेना ही जिवें ही आपना बार जाने की मिक्सी दा जग लेके में था वड़ा साइज वाला जग ले आएके उधे चापा सारा तड़का पा देना है ते तड़का बिल्कुल आपा ठंडा होलते ही पॉना ए चीज़ दा खास ख्याल रखना है अगर तुसी गर्म तड़के भी प्यूरी बनाऊंगे दा मि में अच्छे ना लूग पर नो आजावेगे ते स्वारा जड़ा ही मतलब साइडां ते शिट्टे पैजाने ते तोड़े उपर भी गरम गरम घरीवी ते थंडा करते ही आप आनो वर्तना है ते में सारा जड़ा अपना तड़का जाग दे विच पाले आए जो दी पेस्ट बना लिए बिल्कुल ही आपा फाइन पेस्ट बना लिए बिल्कुल ही जिसरा आपा टमाटो दी प्योरी बना लिए अगरता नो लगदा एदे वेच कोई मतलब गंडव गयारा रह गया जिक मोर्टा पीस रह गया थे तुसी यह नो शानके वर्तना है क्योंकि रड़ी ना आवाँ शाइप नेदी प्योरी हुं दिया वो बहुत ही फाइन हुं दिया थे फेर में सेम कडाई जेवेच एक चामसले आजी तेल ता नाली एक चामाच माच मखन करदा तुसी रड़ी मिल मखन ही ला सक दियो ते चामाच दा चौथा हिशा कश्मीरी लाल में थे चामाच और चौथा हिशा हल्जी पाउडर जे नाली एक चामसले आजी में कस्तूरी में थी शारी मसाले आनो आपका हलका पॉंद लेना 10 को सेकेंड ज़ा नहीं पुंद नहीं तैज्येडी मसाले आपने जल जा जाने जेते गयास आपना बिलकुल ही काट होना चाहिदा सेमते होना 10 सेकेंड पो नंतों बार जेड़ी आपा प्योरी बनाईये ना वो फाइन पेस्ट आ पादे निया पाक्याची आपा चंगी तरह इन्यों मेक्स कार लेयाना इनू तड़के जयादा पकाूएं कि आपा तड़के नू प्योड़ी आपा पेस्ट रख्याना उच पादे निया वो पादे निया आपा तेन तो मिनट पका लेना थीन तो चार मिनट लोग टू मीडियों फ्लेम ते तर्दी दीवेचे खस-कस ना जीडी बहुत ही हेल्थी हुँ दिया खस काना बच्च दे लही वी ते तुस्य बच्च नो इस तरह इनू पेश्ट बनाकियों भी वर्तों कार शात दियो इस अर्दी तो भी बचौन दिया ते काफी थाक्त वाली भी हुं दिया ते फिर आपा क यह अपनी ग्रेवी बिल्कुल बांगे त्याराजी थे होना पैदे विछ पामाँ जी ए फ्रेश क्रीम है तार जी फ्रेश मलाई लई या तुसी फ्रेश क्रीम भी लेसा कदियों मलाई ने में चंगी तरह फ्रेंट लाजी आप ए पादे निया ये में 10 वट देचा मच लाई आप पूरी ग्रेवी देवे खी 10 वट देचा मच पॉनेया में अधी पहला पादा मागी ते अधी बाद वेच चे वरता ही जी पाके चंगी तरह आपा मिक्स कारना है ये ते ते फिर एथे में ले आ जला ऑची 300agen पनीर तिन्सो ग्राम पनीर में मिश्करा ंदे पीचा अधे काटी आए दसंहीं अपने हिसाब धेनाल किसी तरह पीचा जाट चों देचा की सकाड़्यम्हों ते फिर आपका इस तरह डेकुरेट कारते ऊए इस सथ देक्खन कि देखो देखनों किनना वदिया लगदा ने बिल्कुल ही रस्टराण के टाप बेस्टाइल देखनों वदिया लगदा देखा अंदरे की बहुत पेसी मान्दा ओपर दी मैं डेकोरेशन दे लई पादी प्यादी फ्रेशम लाई ते नाली किश्मीरी लाल में थोड़ा लगदा धने गड़ानी तो ऑफ इस सत्य बातने मैं ते तुसी बंडने अंद्रेशों करने औहुत ही तैस्ट आपा दिरे स्दूत और ह्त ब्रूलो यह नह कीका तले में प्यारलिकल dollars में पनीर नो इसे तरह ही पादिता है फिर आप इन्हों शाहिए पनीर नो सर्व कर लेनाई जी तेथे में लिया काचिदा बॉल के अधिरेच अपां गर्म-गर्म सर्व करके नो प्रोस लेनाई तो सी एंजवाई का सब्या रोटी पराखे नान दे नाल बहुत ही तेस्ट नी बा किते हेल्थी रेस्पीज़ी जरूर बना के लिखकर में अधिया रेस्पी वद्य लगी, लाइक शेयर दे चैनल, जुरूर सिस्क्राइब करेऊ, ना लग दे बेल इकन उचूर प्रेस्टर यो मिल्डें जी नमीटे यस्टी देस्ट इनाल थेंक यू सो मुझ